आंतर राष्ट्रिय योग दिवस पर विश्व भर के योग प्रेमियों को अनेक अनेक शुब कामना है इस सताब्दी में हम अनुहव कर रहे हैं योग ने पूरे विश्व को जोड दिया है जैसे योग शरीर मन बुद्धी आत्मा को जोडता है वैसे आज योग विश्व को भी जोड रहा है हर कोई चाहता है तनाव मुक्त जीवन हो पीडा मुक्त जीवन हो बीमारी से मुक्त जीवन हो प्रसन्न जीवन हो इन सब को अगर किसी एक मार्ग से पाया जा सकता है तो वो मार्ग है योग का एक संपूर्ण जीवन को संतुलित रूप में कैसे जीआ जा सकता है तन से मन से विचारों से आचारों से स्वस्थता की अंतर यात्रा कैसे चले वो अगर अनुभव करना है तो योग के माध्यम से अनुभव हो सकता है आज विश्व का हर नागरिक जीवन शैली के करण कायर की शैली के करण आपाधापी के करण बढ़ती हुई जिम्मेवारियों के करण तनाव से मुक्त जीवन जीदां मुश्किल होता जा रहा है तब हमें हमारी दिन चरियाय में हमारे जीवन में हमारे कारकलाप में उन चीजों को लाना बहुत आवशक है जो हमें तनाव भरी अवस्था में भी तनाव से मुक्त रहने का रास्ता दिखाए ताकत दें और वो संभव है योग के नित्य अभ्यास से मैं सभी योग प्रेमियों से आग्रह करूंगा कि हर वर्स हम संकल्प करेंगे कितने नए योग अभ्यासियों को हम साल भर में जोडेंगे योग को एक अंदोलन बनाने में हम स्वयम क्या भूमी का निभाएंगे और आप देखिए दुनिया की सुक्सांति में हम योग के द्वारा अहम योगदान दे सकते हैं मैं आपको निमंत्रित करता हूं सिर्फ आंतर राष्टिय योगा दिवस नहीं लेकिन योग जन चेतना जगाने के लिए जन मन को स्वस्थ बनाने के लिए एक आंदोलन बने और आप उस आंदोलन के योगी बने यही वेरी आप सबको बहुत-बहुत शुब कामना है योग केवल व्यायाम नहीं है योग एक तनाव ग्रस्त व्यक्ति का तनाव वापस लेता है दूर करके उसे तनाव रहित बनाता है योग अशान्त मन को शान्त करता है इसलिए आईए हम सब योग को अपनाएं अपना मन भी शान्त करें और विश्वशान्ति के मार्ग पर आगे बढ़ें योग भारत की सांस्कृतिक दुरासत है आज योग पुरे विश्यों में फैल रहा है और इसके विश्तार के पीछे अनेक योग गुरूं का योगदान रहा है योग के द्वारा पूरे विश्यों में लोग आरोग्य वर्दर और रोग निदान का लाब उठा रहे है विश्य माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने आयुश मंत्राले भारत सरकार के नित्रित्व में राजपत नई दिल्ली में आयुजित योग प्रदर्शन का नित्रित्व किया समूचे विश्व ने पूल उत्साह के साथ 21 जून 2015 को प्रथम अंतराश्ट्रिय योग्य दिवस के रूप में मनाया इस यादगार अफसर पर दो गिनिस विश्व रिकॉर्ड बने 35,985 प्रतिभागियों के साथ योग का सबसे बड़ा सत्र एवं योग के एक ही सत्र में सरवाधिक देशों यानि की 84 देशों के नागरिकों की प्रतिभागिता पूरे विश्व से करोडों लोगों ने पूरे जोश और उत्साह के साथ प्रतम विश्व योग दिवस मिल कर मनाया योग आवश्यक रूप से एक आध्यात्मिक अनुशासन है जो विशेश्टह परिश्कृत विज्ञान पर आधारित है यह स्वस्थ जीवन के लिए एक कला और विज्ञान है योग शब की उत्पत्ति संस्कृत के शब्द युग से हुई है जिसका अर्थ जुड़ने या एक जुट होने से है यौगिक लेखों के आधार पर योग का अभ्यास व्यक्तिकत चेतना को सार्व भौमिक चेतना के साथ मिलन करने के लिए अग्रिसर करता है जिससे मन और शरीर तथा मनुश्य और प्रकृति के बीच एक बहतर संतुलन बना रहे योग के विज्ञान की उत्पत्ति हजारों वर्ष पूर्व धर्म वैविश्वास की पहली व्यवस्थाओं के जन्म से भी पहले हुई थी यौगिक लेखों के आधार पर शिव जोकी पहले योगी या आदी योगी थे उन्होंने अपने गेहन ग्यान को अपने साथ शिश्यों, प्रसिद्ध सप्रिश्यों या साथ मनीश्यों के बीच प्रसारिद किया था योग को पूर्व वैदिक काल से ही अभ्यास में लिया जाता रहा है लेकिन महर्शी पतंजली जिनने आधुने की योग के पिता के रूप में माना जाता है वही पहले व्यक्ति थे जिन्होंने उस समय के अभ्यासों को अपने योग सूत्रों के आधार पर सुव्यवस्थित और समिता बद्ध किया बाद में अनेक योग गुरुओं ने इस विद्या के सनरक्षन और विकास के लिए अपना योग दान दिया और इस आश्चर जनक अभ्यास को फैलाया योग के विभिन विद्याले हैं जिनमें ज्ञान योग, भक्ती योग, कर्म योग, पातन जला योग, हट योग, कुंडलीनी योग, ध्यान योग, मंत्री योग, लै योग, जैन योग, बौध्ध योग, आधी शामिल हैं प्रतियक विद्याले की अपनी पद्धियां और अभ्यास हैं जो योग के मुखे लक्ष और उद्देश्यों की ओर मार्क दिर्शन करती हैं कुछ प्रमुक रूप से अभ्यास में लाई जाने वाली योग साधनाई हैं यम, नियम, आसन, प्राणयाम, प्रत्यहारा, धारण, ध्यान, समाधी, बंधा, मुद्रा, शत कर्मास, युक्त हारा, मंत्र जापा तथा युक्त कर्मा योग का अभ्यास करने वाले को योगा अभ्यास करते समय यहां बताए जा रहे कुछ निर्देशक सिध्धानतों का पालन करना चाहिए अभ्यास से पूर्व योगा अभ्यास शांती और आनंद के वातावरण में शांत शरीर और मस्तिश्क के साथ करना चाहिए यह खाली पेट या हलके पेट करना चाहिए यदि आपको कमसोरी का अनुभव होता है तो गुनगुने पानी में शहद मिला कर पी लें शरीर की गतिविधियों की सहजता के लिए हलके और आराम दायक सूती कपड़ों को प्राथमिक्ता देनी चाहिए कोई पुरानी बिमारी, दर्द या हृदे संबंधी समस्या होने पर योगा अभ्यास करने से पहले किसी चिकितसक या योग चिकितसक से परामर्श अवश्य करें अभ्यास के दौरान अभ्यास सत्र का प्रारम, प्रार्थन या वंधना से किया जाना चाहिए क्योंकि इससे मन की शांती के लिए एक सहायक वातावरन बनता है। योग अभ्यास धीरे-धीरे तनाव मुक तरीके से शरीर और सांस की जागरूकता के साथ किये जाने चाहिए। सांस को तब तक ना रोकें, जब तक ऐसा करने के लिए ना कहा जाए। शरीर को कसा हुआ या जटके के साथ ना रखें। अभ्यासों को अपनी शमताओं के अनुसार करें। सत्र का अंत गहन, मौन या शांती पाट से करें। अभ्यास सत्र के 20-30 मिनटों के उपरांत ही भोजन या स्नान करना उचित होगा। योग की दुनिया में आपका स्वागत है। ज्यान के इस अनोखे संसार में आपका स्वागत है। जैसा प्रासंगिक और लाबकारी यह हजारों वर्ष पूर्था वैसा ही आज भी है। का ज्यान के पाना प्रासंग झाल में आपका स्वागत है। जैसा प्रासंगिक और लाबकारी यह है। अूम् अूम् अंभचे घ्ष्वम् संवध्ध घ्वम् संगचत्वं संगधत्वं संभो मनांसी जानतां संभो मनांसी जानतां देवा भागं यता पूर्वे संगाना ना उपासते संगाना ना उपासते संगाना ना उपासते संगाना ना उपासते योग की दुनिया में आपका स्वागत है आईए अब हम योग साधना का अभ्यास चालनक्रियाओं यानि शितिलता अभ्यासों से करते हैं जो शरीर में सूक्ष बरूप से रक्संचार को बढ़ाते हैं गर्दन का व्यायाम गर्दन को आगे और पीछे जुकाना सचेत मुद्रा में खड़े हूं पैरों को आराम दायक स्थिती में फैलाएं तथा हातों को कमर पर रखें सांस छोडे तथा सिर को धिरे धिरे आगे की और जुकाईं और थोड़ी को चाती से स्पर्ष कराने का प्रयास करें सांस भीतर ले तथा सिर को उतना पीछे ले जाएं जितना आराम से जा सके और सांस भीतर लिये हुए सिर को वापस आगे लाएं. गर्दन को बाहिनी तथा दाहिनी ओर जुकाना, सांस छोड़े तथा सिर को धीरे-धीरे दाहिनी तरफ जुकाएं. कान को कंदे के उतना अधिक निकट ले जाएं जितना संभव हो. सास भीतर ले तथा सिर को सामाने स्थिती में लाए, सास छोड़े तथा सिर को बाई तरफ जुकाए, सास भीतर ले तथा सिर को वापस सामाने स्थिती में लाए, दाहिनी और बाहिनी ओर गुमाना सास छोड़े तथा सिर आराम से दाहिनी तरफ इतना गुमाए कि थोड़ी कंदे की सीध में आ जाए सास भीतरले तथा सिर को वापस सामान निस्तिती में लाए सास छोड़े तथा सिर को बाहिन तरफ गुमाए सांस भीतर ले तथा सिर को वापस सामान निस्थिती में लाए गर्दन को गुमाना सिर को आगे की ओर जुका कर थोड़ी को चाती से स्पर्ष कराने का प्रयास करें सांस भीतर ले तथा सिर को घड़ी की सुईयों की दिशा में घुमाए सिर नीचे की ओर जाते समय सांस छोड़े, सिर को घड़ी की सुयों की विप्रीत दिशा में घुमाए, गर्दन के चारों ओर खिचाव, गर्दन के जोडों और मास पेशियों के शिथिलन तथा गर्दन के तनाव के दूर होने की अनुभूती करें, गर्दन में दर्द और पॉंडलाइटिस की शिकायत वाले लोगों को यह व्यायाम आराम से करना चाहिए। जब हाथों को सिर से उपर उठाएं तो ध्यान रखें कि वे सिर को स्पर्श ना करें। इसी तरह जब हाथों को नीचे लेकर आएं तो इस बात का ध्यान रखें कि जांगों को वे स्पर्श ना करें। उंग्लियों को मिलाते हुए दोनों हथेलियों को पूरी तरह खोलें। सकंध चक्र सीधा खड़े हो जाएं। बाई हात की उंग्लियों को बाई गंधे पर रखें। दोनों कहन्यों को पूरी तरह चक्राकार घुमाएं। आगे की और कहन्यों को घुमाते हुए वक्ष थलके सामने स्पर्श कराने की कोशिष करें। और जब कहनीयों को घुमाएं, तो उन्हें कानों के समीप ले जाने की कोशिश करें। इसी तरहां विप्रीत दिशा में बुजाओं को खीचते हुए घुमाएं और कोशिश करें कि इस दोरान बुजाई शरीर को सपर्ष करें। इस क्रिया को बाई सिदाएं अर्थात घड़ी की सुई की विप्रीत दिशा में पांच बार दोहराएं। इस क्रिया के अभ्यास से हड़ियां, मास पेशियां और सकंद शेत्र की तंत्रिकाएं स्वस्त रहती हैं। यह अभ्यास गरदन की रीड की हड़ी की अपकरशक दोनों हातों को छाती की उचाई तक इस प्रकार उठाएं कि दोनों हथेलियां एक दूसरे के सामने हूँ। सास छोड़ें शरीर को दाहिनी तरफ इतना गुमाएं कि बाई हथेली दाहिने कंधे को स्पर्श कर ले। सास भीतर लेते हुए वापस लोटें। पुनह दोहराएं। सास लेते हुए दीरे दीरे करें। मेरुदंड या डिस्क संबंधी समस्या होने पर तथा मासिक धर्म के दोरान यहे व्यायाम ना करें। खड़ी मुद्रा में विश्राम करें। घुटनों को चलाना। इस व्यायाम को छोड़ दें। हाथों को नीचे लाते समय सास छोड़ें। आईए अब योगासना की तरफ बढ़ें। ताडासन ताड का अर्थ है ताड का पेड। पैरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखें। उंगलियों को आपस में जकड़ें तथा कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़ें। सास भीतर लें तथा बुजाओं को उपर उठाते हुए कंधों की सीध में ले जाएं। एडियों को भूमी से उपर उठाएं और अंगूठों पर संतुलित हों। इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहें। ये आशन शरीर में मजबूती लाता है। रीर से जूड़ी तांत्रिकाओं के संकुलन को ठीक करने में सहेता देता है और गलत मुद्राओं को ठीक करता है। सास छोड़ें, एडियों को नीचे लाएं। उंगलियों की जकडन को खोलें, हाथों को धड़के सामांतर नीचे लाएं। और खड़े होने की मुद्रा में वापस आएं। व्रिक्षासन व्रिक्ष का अर्थ है पेड। दोनों पैरों में दो इंच की दूरी बनाकर खड़े हो जाएं। आखों के सामने किसी बिंदू पर ध्यान केंद्रित करें। श्वास को शरीर के बाहर छोड़ते हुए दाएं पैर को मोड़कर उसके पंजे को बाएं पैर की अंदरूनी जांक पर रखें। अभ्यास करते समय ध्यान रखें कि एड़ी मूला धार अर्थात पेरेनियम शेत्र से मिली होनी चाहिए। गहरी श्वास लेते हुए दोनों हाथों को उपर की ओर ले जाएं और हथेलियों को परस पर मिलाएं। इस थिती में 10 से 15 सेकंड्स तक रहें। इस दौरान सामाने रूप से श्वास प्रश्वास करें। यह आसन तंत्रिका तंत्रिकी सनाईयों को बहतर और शरीर को संतुलत बनाता है। आर्थराइटिस रोग से ग्रसित होने पर इस आसन का अभ्यास ना करें। श्वास छोड़ते हुए हाथों एवं दाए पैर को मूल अवस्था में वापस लेकर आएं। इस आसन का अभ्यास बाए पैर से भी करें। बाए पैर को मोड कर उसके पंजे को दाए पैर की अंदरूनी जांग पर रखें। श्वास खींचते हुए दोनों हाथों को उपर की ओर ले जाएं और हथेलियों को परस पर मिलाएं। पाद का अर्थ है पैर और हस्थ का अर्थ है हाथ। दीरे दीरे सांस भीतर लें और हाथों को उपर उठाएं। शरीर को कमर से उपर की ओर खींचें। सांस छोड़ें तथा आगे की तरफ तब तक जुकें जब तक पूरी हथेली धर्ती को स्पर्ष करने लगें। इस अंतिम स्थिती को 10 से 30 सेकंड तक बनाई रखें। जिन लोगों को पीट की अकडं की समस्य हो, उन्हें अपनी शम्ता के अनुरूप ही जुकना चाहिए। अब सांस भीतर लें, दीरे दीरे सीधी स्थिती में आएं। और भुजाओं को सिर के उपर ले जाकर खींचें। सांस छोड़ें, और धीरे धीरे प्रक्रियाओं को विपरीत करम में करते हुए प्रारंभिक्सिती में आएं। विश्राम करें। अर्ध चक्रासन। दोनों हाथों के से कमर पर सहारा दें। सांस छोड़ें, सिर को पीछे जुकाएं, गर्धन की मासपेशियों को खीचें, तथा रीड के निचले हिस्से से पीछे की और जुकें। सामान्य सांस लेते हुए विश्राम करें। इस थिती में 10 से 30 सेकंड तक रहें। अर्ध चक्रासन रीड को लचीला बनाता है, तथा मेरू तांत्रिकाओं को मजबूती प्रदान करता है। ये सांस लेने की शमता को बहतर बनाता है। सांस भीतर लें, धीरे-धीरे वापस आएं, तथा विश्राम करें। उच्च रक्त चाप के रोगियों को साफधानी से जुकना चाहिए। त्रिकोणासन त्रिकोण का अर्थ है त्रिभुज। पेरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हो। हाथों को धीरे-धीरे किनारे से तब तक उठाये, जब तक वे शैतिज न हो जाये। सांस छोड़े, धीरे-धीरे दाहीनी तरब जुके और धाहीने हाथ को दाहीने पैर के ठीक पीछे रखे। बाएं हाथ को दाहीने हाथ ही सीध में खड़ा करे। सामाने श्वास के साथ इस थिती में 10 से 30 सेकिन तक रहें ये समतल पैर से बचाता है पिंडलियों, जांगों तता कमर की मास पेशियों को मजबूती प्रदान करता है और मेरू दंड को लचीरा बनाता है सास अंदर लेने के साथ ही धीरे धीरे वापस आएं बाई तरफ के लिए फिर धोराएं स्लिप डिस्क, साइटिका और उदर शल्यत चेकित्सा के उपरांद यह आसन ना करें अपनी शारीरिक सीमाओं से आगे न जाएं भद रासन आईए अब बैठने वाली मुद्राओं के लिए तयार हूँ भद्र का अर्थ है ड्रिड पाओं को सामने की तरफ फैला कर सीधे बैठें हाथों को कूलों के पास रखें यह दंडासन है अब अपने पैरों के तल्वों को एक साथ रखें सांस छोड़ें और अपने हाथों को अपने पैरों के अंगूठों पर कसें अपनी एडियों को जितना संभवो उतना मूलाधार के पास लाएं यह अंतिम सिती है इस थिती में कुछ देर तक रहें बदरासन छरीर को ड्रिड रखता है और मस्तिश को स्थिर करता है अब अपने पैरों को खीचें और विश्राम की अवस्था में आएं अक्यूट आर्थराइटिस अथ्वा साइटिका होने पर यह अभ्यास ना करें सर्व प्रथम दंडासन में बैठ जाएं पैरों को मोरते हुए एडियों पर बैठ जाएं जांगों को सटा कर रखें एवं अंगूठे एक दूसरे से सटे हुए हों हाथों को घुटनों पर रखें सिर्ष से पाउं तक शरीर को सीधा रखें इस आसन को वज्रासन कहते हैं अर्ध उष्ट्रासन सर्व प्रथम वज्रासन में बैठ जाएं गुटनों के बल खड़े हो जाएं हाथों को कमर पर इस प्रकार रखें कि अंगुलिया जमीन की ओर हों कोहनियों एवं कंधों को समानांतर रखें अब सिर को पीछे की तरफ जुकाते हुए गृवा की मासपेशियों को खीचें श्वास को अंदर खीचते हुए धड़ को जितना संभव हो सके उतना जुकाएं श्वास बाहर छोड़ते हुए इस थिती में शिथिल हो जाएं सामान्य रूप से श्वास प्रश्वास करते हुए इस थिती में 10 से 30 सेकंड तक रुकें इस योगा भ्यास से पीठ और गर्दन की मासपेशियां मजबूत होती हैं कब्स एवं पीठ दर्थ से मुक्ती मिलती है श्वास खीशते हुए वापस वजरासन में बैठ जाएं शिथिल हो जाएं उष्टरासन वजरासन में बैठ जाएं घुट्णों को जमीन पर टिकाते हुए अपने दोनों पेरों की जांग और पंजों को आपस में मिला लीजिए घुट्णों और पंजों के बीच कुछ इंचों की दूरी रखते हुए घुट्णों के बल खड़े हो जाएं श्वास खीचते हुए धीरे से पीछे की ओर जुकें. धीरे धीरे दहीने हाद से दहीनी एडी और बाई हाद से बाई एडी को पकड़ने का प्रयास करें. इस बात का ध्यान रखें कि पीछे जुकते समय गर्दन को जटका ना लगे. उष्ट रासन ध्रिष्टी कोण में अत्यंतलाब दायक है. यह पीट एवं गर्दन के दर्द से आराम दिलाता है. यह उदर एवं नितंब की वसा को कम करने में सहायक है. उच्च रक्त चाप, हृदे रोगी वे हरनिया के मरीजों को यह आसन नहीं करना चाहिए. श्वास खी शशांकासन शशांक का अर्थ है शशक या खरगोश. दोनों गुटनों को दूर फैलाएं जबकि अंगूठों को परस परस परश करने दे. हतेलियों को गुटनों के बीच रखें. सांस छोड़ें और उन्हें धीरे धीरे पूरी लंबाई में खीचें. आगे जुकें और थोड़ी को भूमी पर रखें. बुजाओं को सामांतर रखें. सामने देखें और मुद्रा को बनाई रखें. यह तनाव और गुसे को कम करने में सहायक है. सांस भीतर खीचें और उठें. सांस छोड़ें और वजरासन में वापस आएं. अपने पैरों को वापस विश्राम आसन में लाएं. औस्ट्यो आथ्राइटिस के रोगियों को यह सावधानी के साथ करना चाहिए. उत्तान मंडुक आसन इस आसन में शरीर की स्थिती उर्द्वमुखी मेंडग जैसी हो जाती है. वजरासन में बैट जाएं. अंगुठों को सटाते हुए दोनों घुटनों को अधिक से अधिक फैलाएं. श्वास खीचते हुए अपने हाथों को ऊपर उठाएं. सिर के पीछे से दोनों हाथों क को मोडे और हथेलियों को विप्रीत कंधों पर रखें. अपनी पीठ और गर्दन को सीधा रखें और थोड़ी देर इसी स्थिती में बने रहें. यह आसन पीठ दर्द और ग्रीवा दर्द की तकलीफ से छुटकारा दिलाने में सहायक है. यह आसन शरीर के मध्यपट के लि के दर्द से पीड़ित व्यक्तियों को इस आसन से परहेज करना चाहिए. वापसी में श्वास खींशते हुए दोनों हाथों को धीरे-धीरे सीधा करें और वापस ले आएं. अपने घुटनों को मिलाकर पूर्ववत स्थती में ले आएं. वक्राशन वक्र का अर्थ है तेढ़ा या मुड़ा हुआ. दाहिनी टांग को मोड़े और दाहिने पैर को बाएं घुटने के साथ रखें. बाएं भुजा को दाहिने घुटने पर लपेटे और हथेली को दाहिने पैर के पास रखें. सांस छोड़े, शरीर तथा गर्दन को दाहिनी तरफ मोड़े. इस मुद्रा में आराम से रहें. अपना सर पीछे घुमाएं. सांस छोड़ते हुए, अपने हाथ बाहर निकालें, पैरों को सीधा फैलाएं. अब वापस आएं और विश्राम आसन में विश्राम करें. यह आसन मेरुदंड के लचीले पन को बढ़ाता है. यह कब्स तथा अपच दूर करने और मदुमह के प्रबंधन में सहायक है. इसे दूसरी तरफ के लिए दोहराएं. अपना सिर पीछे गुमाएं, सांस छोड़ते हुए अपने हाथ बाहर निकालें. पैरों को सीधा फैलाएं. अब वापस आएं और विश्राम आसन में विश्राम करें. मकर का अर्थ है मगरमच. पेट के बल इस प्रकार लेट जाएं कि टांगे एक दूसरे से दूर हों तथा पैर बाहर की ओर हों. दोनों बाहें मोड लें तथा दाहीने हाथ को बाई हाथ पर रखें. अपने सिर को हाथों पर रख लें. आराम करें. यह मकर आसन है. यह आसन सभी अधोमुकी मुद्राओं में विश्राम के लिए किया जाता है. यह पीट के निचले हिसे को आराम पहुँचाता है. बुजंग आसन अब अपनी हथेलियों को छाती के पास रखें और कोहनियों को उठाएं. सांस भीतर लें और थोड़ी तथा नाभी के हिस्से तक छाती को उपर उठाएं. यह बुजंग आसन है. यह आसन तनाव के प्रबंधन के लिए सर्वोत्तम है. यह पीट दर्द तथा श्वास संबंदी समस्याओं से निबटने में साहयक है. सांस छोड़ें. अपने माथे को भूमी पर रहने दें. तथा बाहूं को खीचें. अपनी टांगे फैलाएं. हथेलियां उची करें. तथा अपने सर को हथेलियों पर रखें और आराम करें. शलबासन इस तरह फिलाएं कि शरीर आसानी से भूमी से उपर उठ जाए. इस थिती में आराम से रहें. यह आसन साइटिका तथा पीट के निचले हिस्से के दर्द में राहत देता है. यह कूले की मासपेशियों को आकार देता है. अब सांस छोड़ें. टांगों को नीचे भूमी की और ले आएं. अपनी बाहें निकालें और भूमी पर विश्राम करें. रिदे रोगियों को यह मुद्रा नहीं करनी चाहिए. सेतू बंधासन उर्द्व मुखी या पीट के बल लेट कर की जाने वाली मुद्राओं की ओर. सेतू बंध का अर्थ है पुल बनाना. टांगों को आपस में जोड़ें, बाहों को शरीर के किनारे रखें. दोनों टांगों को घुटनों पर मोड़ें और एडियों को नितंबों के पास ले ज उचा उठाएं जितना आप उठा सकते हैं. आराम से रहें. यही अंतिम मुद्रा है. यह आसन अफसाद तथा व्यग्रता से मुक्ति देता है. यह पीट के निचले हिस्से की मास्पेशियों को मजबूत बनाता है. अब सांस छोड़ें. धिये धिरे मूल स्थिती में आएं और विश्राम करें. पीट के बल लेट जाएं. खृपय ध्यान रखें. गर्भावस्ता के बाद की तिमाहियों वाली महिलाएं इस आसन का प्रयोग ना करें. उत्तान पाद आसन. इस आसन में पीट के बल लेट कर पैरों को उपर उठाया जाता है. इसी कारण इस आसन का नामकरण उत्तान पाद आसन हुआ है. जमीन पर आराम से पीट के बल लेट जाएं. पैरों की स्थिती सीधी हो और हाथों को बगल में रखें. श्वास लेते हुए घुटनों को बिना मोड़े धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को उपर उठाएं और तीस डिगरी का कोण बनाएं. सामाने रूप से श्वास प्रश्वास करते हुए इस अवस्था में कुछ देर बने रहें. श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को नीचे लाएं और जमीन पर रखें. यह आसन नाभी केंद्र अर्थात नाभी मनी चक्र में संतुलन स्थापित करता है. अर्ध हल आसन इस आसन में शरीर की स्थिती खेतों की जुताई करने वाले भारतिय हल की अर्ध अकृती जैसी हो जाती है. इसी कारण इसका नाम हल आसन पड़ा है. पीठ के बल लेट जाएं. दोनों हाथ जांगों के बगल में रखें और हथेलियां जमीन पर टिका दे गुटनों को बिना मोडे अपने पैरों को धीरे धीरे उपर उठाएं. सर्व प्रतम अपने पैरों को 30 दिगरी तक उठाएं. ततपस्चात 60 डिगरी का कोण बनाएं. अब धीरे धीरे पैरों को 90 डिगरी के कोण की स्थिती में ले आएं. यह अर्ध हलासन की पून स्थित इस अवस्था में शरीर की स्थिती नितम्व से कंधे तक सीधी होनी चाहिए। धीरे धीरे अपने पैरों को वापस जमीन पर लाएं। ध्यान रहे वापसी की स्थिती में सिर्जमीन से उपर ना उठे। यह आसन गहरे तनाव से ग्रस्थ व्यक्तियों के लिए अत्यंत लाबधायक है। परंतु उन्हें बड़ी साबधानी पूर्वक यह आसन करना चाहिए। पीट के निचले हिस्से के दर्थ से पीडित व्यक्तियों को दोनों पैरों के साथ इस आसन को नहीं करना चाहिए। दोनों घुटने मोडें तथा जांगों को छाती के पास लाएं। उंगलियों को आपस में जकर लें और घुटनों के नीचे पिंडलियों को अच्छी तरह पकड़ लें। सिर्थ तथा कंधे उठाएं और घुटनों को थोड़ी से चूने का प्रयास करें। यह पवन मुक्तासन है। यह कब्स दूर करता है, उदर वायू से मुक्ति दिलाता है, और पीछे की मासपेशियों तथा मेरू तंत्रिकाओं को ठीट करता है। अपना सिर्थ पीछे लाएं, सांस छोड़ें। अपनी टांगों को सीधा फैलाएं। आराम करें। उदर की चोटों, हर्निया, साइटिका तथा गर्भावस्था में यह अभ्यास ना करें। शवासन शव का अर्थ है मिर्थ शरीर। यह आसन संपून विश्राम के लिए किया जाता है। अपनी भुजाओं और टांगों को फैलाकर आराम से पीट के बल लेट जाएं। अथेलिया उपर की ओर हों। आखें बंद कर लें। पूरे शरीर को जागरत भावसे विश्राम दें। प्राकरतिक श्वास से परचित हों। इसे लाइबद और धीमा होने दें। तासगी पून और निश्चिंतता की अनुभूती होने तक इस अवस्था में रही। यह आसन सभी प्रकार के तनावों से मुक्ति देता है। और शरीर तता मस्तिश्क दोनों को विश्राम देता है। यह तनाव तता उसके परिणामों के प्रबंदन में बहुत सायक है। ार्णों के तनाव साथ में रहाण है। यह तताज है। यह तो में प्रदैंग ऄसरी देता की बहाणा dernière यह मस्तिश्क के अग्रभाग के श्वसन केंद्रों को उत्ते जित करता है ध्यान की किसी भी मुद्रा में बैठ जाएं आखे बंतरें और पूरे शरीर को विश्राम दें गहरी सांस भीतर लें, सीना फुलाएं सांस को उदर की मासपेशियों के बल्शाली संकुचन से बाहर निकाले शांत रूप से सांस भीतर लेना और सक्रिय रूप से बाहर निकालना जारी रखे फिर एक गहरी सांस लें, धीरे धीरे बाहर निकाले और विश्राम लें इस प्रक्रिया को तीस बार करें यह कपाल भाती का एक चक्र है प्रतियेक चक्र के अंथ में गहरी सांस लेनी चाहिए अब दो चक्र और करें कपाल भाती सामने की वायू निकाओं को स्वच्च करता है इससे कव संबंदी समस्याओं के निदान में सहायता मिलती है यह ठंड, राइनाइटिस, साइनोसाइटिस, अस्थमा तथा श्वास संबंदी रोगों के उपचार में सहायक है क्रिप्या ध्यान रखें हृदे संबंदी परिशानियों उच्च रक्त चाप, चक्कराना, माईग्रेन, स्ट्रोक, हर्निया तथा ग्यास्ट्र कल्सर होने पर इसका अभ्यास ना करें प्राणायाम नाड़ी शोधन या अनलोम विलोम प्राणायाम त्रमशह बाएं तथा दाएं नासिका छिद्रों से सांस लेना है ध्यान की मुद्रा में बैट जाएं मेरु दंड सीधा रखें सिर उचा तथा आखें बंध हूँ शरीर को कुछ गहरी सांसे लेकर आराम की स्थिती में लाएं बाएं हथेली को बाएं घुटने पर ग्यान मुद्रा में रखें दाया हाथ ना साग्र मुद्रा में होना चाहिए दाय अंगुठे को दाहिने नासिका छिद्र पर रखें बाई नासिका चेदर से श्वास अंदर ले, फिर इसे बंद करले, दाहिने नासिका चेदर से श्वास बाहर निकाले, अगली बार दाहिने नासिका चेदर से सांस भीतर ले, दाहिना नासिका चेदर बंद करे और बाई नासिका चेदर से श्वास बाहर निकाले, यह नाडी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायम का एक चक्र है पाच चक्र और पूरे करें जो अनुलोम विलोम प्राणायम प्रारंप करने वाले नई लोग हैं उनके लिए श्वास अंदर खीचने और बाहर करने का समय समान होना चाहिए धीरे धीरे इनके समय का अनुपात बढ़ाकर एक अनुपात दो करना चाहिए सांस धीमी, स्थिर तथा नियंत्रित होनी चाहिए इस प्राणायाम का उद्देश्य उर्जा के सभी प्रमुक मारगों को शुद्ध करना है ये पूरे शरीर को पोशित करता है ये चित को शांत करता है और एकागरता बढ़ाने में सहायता देता है ये प्राण शक्ती बढ़ाता है और तनाव तथा व्यगरता के स्थर को कम करता है ये कव संबंधी दोशों का भी निवारन करता है शीतली प्राणायाम शीत का अर्थ है ठंडा यह प्राणायाम साधक के चित को शांत करता है और मन की व्यागरता को दूर करता है शीतली प्राणायाम अपने नाम के अनुरूप शरीर और मन को शांती प्रदान करता है पदमासन अथ्वा किसी भी आराम दायक आसन में बैठ जाएं अंजली मुद्रा अथ्वा ज्ञान मुद्रा की अवस्था में अपने हाथों को घुटनों पर रख लें जीब को किनारों से मोर कर ट्यूब की आकृती जैसा बना लें इस ट्यूब नुमा जीब से सास लेते हुए जितना हो सके वायू को फेफडों में भरें और मुह बंद कर लें और दोनों नासिकारंधरों से धीरे-धीरे श्वास छोड़ें शीतली प्रणायाम रक्त को शुद्ध करता है यह शरीर में शीतलता प्रदान करता है उच्च रक्त चाप वाले व्यक्तियों के लिए यह विशेश लाब प्रद है यह भूक और प्यास का शमन करता है कफ और पित के कारण होने वाली अपच्छ और अन्य व्यदियों को दूर करता है यह तवचा और नेत्र के लिए लाब दायक है थंड, कफ, अत्वा तुंडि का शोत, अर्थात, टॉंसिलाइटिस के मरीजों को यह प्राणायाम नहीं करना चाहिए ब्रामरी प्राणायाम ब्रामर भौरे को कहते हैं इस प्राणायाम में श्वास छोड़ने के समय जो ध्वनी निकलती है, वो भौरे के भुन-भुन से मिलती जुलती लगती है दोनों नास्चिदरों से गहरी सांस भीतर ले नियंत्रित तरीके से गहरी और स्थेर भौरे के भुन-भुन के जैसी ध्वनी के साथ श्वास बाहर छोड़े यह ब्रामरी प्राणायाम का एक चक्र है, दो बार और दोराए यह अनिद्रा की अच्छी दवा है इसे तनाव संबंदी विकारों को दूर करने में बहुत कारगर पाया गया है अब भ्रामरी को शनमुखी मुद्रा में करें अपने कानों को अंगूटों से बंद कर लें अब तरजनी को अपनी आँख पर मध्यमा को नसा पुटों पर तथा अनामिका और कनिष्ठिका उंगलियों को अपने होठों पर रखें अपनी नाक खुले और दोनों छिद्रों से श्वास भीतर लें नियंत्रित गती से धीरे धीरे भौरे की भुनबुन सी आवाज करते हुए श्वास छोडें यह एकागरता और ध्यान के प्रारंब के लिए तयारी करने का प्राणयाम है ध्यान आईए अब ध्यान के लिए तयार हूँ ध्यान एक निरंतर चिंतन की प्रक्रिया है ध्यान की किसी भी मुद्रा में बैठें अपने मेरू दंड को आराम दायक स्थिती में सीधा रखें ग्यान मुद्रा ग्रहन करें अपनी हथेलियों को जांगू पर उपर की तरफ को रखें बुजाए और कंधे ढीले और आराम की स्थिती में होने चाहिए अपनी आखें बंद कर लें और चेहरे को हलका सा उपर उठा कर बैठ जाएं आपको एकाग्र होने की आवश्यक्ता नहीं है वरन केवल अपनी दोनों भौहों के बीच हलका ध्यान दे और अपनी सासों के प्रती जाग रुखों ध्यान मस्तिश को शांत और आनंद में रखता है ये एकाग्रता, स्मृती विचारों की स्पष्टता तथा इच्छा शक्ती को बढ़ाता है ये पूरे शरीर और मस्तिश को सही तरह से आराम देकर उसे पुना चैतन्य कर देता है ये सकारात्मक भाव जगाने में सहायक है ध्यान हमें आत्मनभूती की दिशा में आगे बढ़ाता है ध्यान की स्थिती में बने रहे ये लूपिया कर दोज देनात्मक भावे ये लाव में आत्मक भावे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आप नला भाल कर दो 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 मैं कर दो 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 मैं स्वयम को इक स्वस्थ शांति प्रिय आनंद पोण इम प्रेम पुण मानों बनाने का संकर्प लेता हूँ अपने प्रत्य कार्ये से मैं अपने चारों और सुक संबिद्धि इम शांति में स्नेह पुण वाताउन बनाने का प्रयत्न करूँगा मैं अहम इम अज्यान के इंद्रित जीवन की स्थान पर योग में वे विवेग पुण जीवन जीते हुए विश्व बंधुत्व इम एकत्व की भाव के साथ पूरे विश्व को स्वय में समाहित करने का पूर्ण पुर्शार्थ करूँगा मैं वसुधेव कुटुम्बुकम इम सह अस्तित्व की सिध्धान्त के प्रती पूर्ण आस्था रखते हुए सब के प्रती कृतज्य भाव से आत्मत व्यवारव आचान करूँगा मैं यहां उपस्थित हर व्यक्ति से एक आत्म होने का संकल्प लेता हूँ सर्वे भवन्त सुखिनह सर्वे संत निरामया सर्वे भद्रानि पश्यन्तू मा कश्चित दुख भाग भवे मा कश्चित दुख भाग भवे उम शान्ति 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 मा कश्चित शान्ति झालो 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 झाल शाल